नमस्कार दोस्तों, मैं हूं mamta Tiwari और आप सभी का स्वागत करती हूं मेरे चैनल mamtasway में। कैसे हैं आप सब, तो ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी हमेशा की तरह ज़रूर लिखिए। तो चलिए आज हम इस वीडियो में जानेंगे रसोई घर से संबंधित छह महत्वपूर्ण बातें हम जानेंगे, क्योंकि रसोई घर के लिए मैं ऐसे कई वीडियोज बना चुकी हूँ और बता भी चुकी हूँ और आप लोग फॉलो भी करते हैं, लेकिन आज का वीडियो कुछ खास है। आ, कौन से कार्य हम अपने पति की भलाई के लिए, अपने घर की बढ़ोतरी के लिए, अपने ससुराल की बढ़ोतरी के लिए कौन से कार्य हमें करते रहने चाहिए और कब हमें उन कार्यों को करने में देरी करनी चाहिए, क्योंकि नियम तो है सुबह सुबह ये घर की लक्ष्मी जो महिलाएं हैं इन कार्यों को करें तो घर में तरक्की और सफलता आने से कोई रोक नहीं सकता और करनी भी चाहिए, लेकिन कब हमें नहीं करनी चाहिए तो इसके लिए मैं छह बातें आपके साथ शेयर करूंगी कि कौन से कार्य करने चाहिए और कौन से कार्य हमें कब नहीं करने चाहिए। तो इसी के ऊपर आज का हमारा वीडियो है। इससे पहले दोस्तों, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे मेरे वीडियो के नए नोटिफिकेशन आप लोगों के पास सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए शुरू करते हैं कि वो छह महत्वपूर्ण बातें क्या हैं। तो सबसे पहले थोड़ा सा मैं बता देना चाह रही हूँ कि आप लोग बोल रहे थे कि दीदी हमारे घर में आप जो है सिटी के लिए ज़्यादा बताती हैं, गांव के लिए नहीं बताती हैं। ऐसी बात नहीं है। देखिए हम लोग भी गांव से ही हैं, ऐसा नहीं है कि हम लोग कहीं विदेश से आए हैं। गांव से ही सबका बैकग्राउंड जो है गांव से ही जुड़ा है। भले ही आदमी नौकरी के चक्कर में मतलब कहीं कुछ कार्य मिल जाए उसकी वजह से बाहर रहना पड़ता है, शहरों में रहना पड़ता है, लेकिन ऐसी बात नहीं है। गांव के भी नियम करने में कोई शर्म नहीं है, गांव में रहने में कोई दिक्कत नहीं है। गांव से ही तो होकर हम शहरों में रह रहे हैं, तो ऐसी बात नहीं है कि मैं सिर्फ सिटी के लिए बताती हूँ। शहर गांव में भी वही नियम है, शहर के लिए भी वही नियम है, कुछ अलग नहीं है। लेकिन वही है, हर जगह थोड़ा सा दिक्कत है। जैसे सिटी में है कि फ्लैट्स हैं तो हर चीज़ उस तरीके से हम नहीं कर पाते, और गांव में है बड़े-बड़े घर होते हैं, बड़े-बड़े द्वार होते हैं, हर चीज़ हम अच्छे से कर पाते हैं फैल से। और सिटी में थोड़े-थोड़े जगहों में रहना पड़ता है, थोड़ा सा यही सब अंतर है, बाकी उतना कुछ खास अंतर नहीं है। गांव के लोग ही बहुत ज़्यादा सुखी हैं और संपन्न हैं। तो चलिए आगे बात कर लेते हैं। तो आप लोगों ने कहा था कि दीदी आप बोली हैं कि चूल्हे को उपवास नहीं रखना है। मैं अपने वीडियो में बता चुकी हूँ, बहुत पहले ही मैं बता चुकी थी कि कभी अपने चूल्हे को उपवास ना रखें। अशुभ दिनों में चूल्हों चूल्हे को जो है उपवास रखा जाता है। तो आप लोग बोल रहे थे कि दीदी हम गांव में रहते हैं तो हमारे पास एक मिट्टी का चूल्हा है और एक गैस स्टोव हम रखे हैं, कभी-कभी इस्तेमाल करते हैं, तो एक चूल्हा तो हमारा उपवास रह जाता है, तो हम क्या करें। तो ऐसी बात नहीं है, जिस चूल्हा को आप इस्तेमाल नहीं कर रही हैं, जो पड़ा है गेस्ट के लिए, मान लीजिए आपने गैस स्टोव रखा है, या आप जो है मिट्टी का चूल्हा हमेशा यूज नहीं कर रही हैं, तो उसका कोई नियम नहीं है। कोई एक चूल्हा तो आपका जल रहा है ना, तो आपको चिंता करने वाली कोई बात नहीं है। आप दोनों में से कोई भी अगर चूल्हा है उसी उसी के ऊपर कुछ ना कुछ बना लीजिए। मैं बहुत पहले ही बता चुकी हूँ कि चाय दूध वगैरह भी, चाय बनाना सुबह सिर्फ दूध गर्म मत कीजिए, उसमें दो चार दाने चावल और चीनी के डाल दीजिए, वो खीर का नियम हो जाएगा। लेकिन जो है चूल्हे को अपने उपवास मत रखिए, जो कि मैं एक साल पहले ही आपको बता चुकी हूँ ये नियम, तो आप लोग पूछते थे इसलिए मैं सोची थोड़ा सा बता दूं। तो दोनों में से कोई एक चूल्हा अगर आपका आ, मतलब जलता है तो उसी के ऊपर बनाइए। एक उपवास मतलब पड़ रहा है कोई दिक्कत नहीं है, दो पर आदमी थोड़ी ना बनाएगा, किसी एक को ही इस्तेमाल करेगा। तो जब जिस पे आप बना रही हैं उसी पर बना लीजिए, ठीक है। तो ये पहला नियम नहीं है, ये सबसे पहले आपकी जो आपका जो सवाल था उसको मैं क्लियर कर दी। सबसे पहला नियम है कि देखिए, किसी भी हर अर्धांगिनी के लिए मैं बता दे रही हूँ, हर गृहिणी के लिए बता दे रही हूँ, जितनी मेरी बहनें हैं माताएं हैं सबके लिए, जो जानते हैं बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं जानते हैं तो सबसे पहली बात है कि देखिए किसी भी व्रत त्यौहार में ना, ऐसे तो हम रोज़ ही बनाते खाते हैं अपने घर में, लेकिन अगर व्रत त्यौहार पूजा पाठ में किसी भी व्रत में आपको अपने घर में भोग अपने भगवान को ज़रूर लगानी चाहिए। रोज़ अगर लगा सकते हैं, ऐसे तो लोग रोज़ नहीं लगा पाते हैं, लहसुन प्याज वगैरह लोग खाते हैं, लेकिन हम लोग के घर में ठाकुर जी हैं तो हम लोग तो रोज़ ही भोग लगाते हैं, हमारे गांव में लगता है, हम अपने पास तो नहीं लगाते, हमारे पास नहीं है ठाकुर जी। लेकिन व्रत त्यौहार में ना आप आराम से मतलब भगवान को प्रसाद चढ़ाकर ही अपने मुख में आपको डालनी चाहिए। किसी भी छोटे से छोटे व्रत में या बड़े से बड़े व्रत में बिना भगवान को खिलाए आपको नहीं खानी चाहिए। ज़रूर उस दिन कुछ भी मीठा बना लीजिए, थोड़ा सा हलवा ही बना लीजिए, माल मतलब पुआ ही बना लीजिए, खीर बना लीजिए, सेवइयाँ बना लीजिए, जो ही आपको अच्छा लगता है, और बनाकर सबसे पहले भगवान को आपको भोग लगानी चाहिए किसी भी व्रत त्यौहार में, ठीक है। तो ये हो गया हमारा पहला नियम। दूसरी बात क्या है कि देखिए, जब कभी भी आप अपने घर में जो डब्बे हम रखते हैं ना, उसमें चीज़ सामान भर के रखते हैं, तो जब वो डब्बे आपके खाली हो जाते हैं तो ऐसा नहीं है कि वो गंदा नहीं हुआ है तो चलो फिर भर देते हैं, उसको फिल कर देते हैं। उस डब्बे को ना सेम टाइम आपको धो देनी चाहिए, क्योंकि बहुत ज़्यादा जो है ना गंदा डब्बा वगैरह भी किचन के लिए शुभ नहीं होता। हमारे घर में लक्ष्मी और धन प्राप्ति के लिए ये सब शुभ नहीं माना जाता। एक एक लोग का आप किचन देखेंगे ना, रसोई घर देखेंगे ना, डब्बे के ऊपर दो लेयर गंदगी चिपकी रहती है, चट चट से करता है, मतलब आप देखेंगे तो आपका भूख वहीं ख़त्म हो जाएगा, भूख मर जाता है। तो इसलिए वैसा सब गंदा अपने घर को मत रखिए। एक नारी के ही हाथ में है घर को सही सलामत रखना, घर को सुंदर स्वच्छ बनाकर रखना, बच्चों को सही रखना। अगर नहीं कीजिएगा, ऐसे तो जो किस्मत में लिखा है उस लकीर को कोई नहीं मिटा सकता, लेकिन क्यों फिर भी फिर भी हम नारी हैं, हम ही इन सभी चीज़ों को ध्यान देनी चाहिए। दुनिया नहीं आएगी, और हस्बैंड लोग से ये सब आशा मत कीजिएगा, क्योंकि हस्बैंड लोग उनको गंदा और सफाई से कोई मतलब नहीं है, उनको जो ही दे दो सब राम राम सब बढ़िया है। लेकिन अगर हम लोग ध्यान ना देना तो उनको कहीं कोई मतलब नहीं है कि पता नहीं और आप लोग के हस्बैंड कहीं साफ़ सुथरा होंगे, ध्यान देते होंगे, लेकिन हमारे यहाँ ऐसा सब कुछ नहीं है। वो सब वाइफ जानती है कि यहाँ साफ़ करना है, कहाँ गंदा है, कहाँ नहीं है। तो एक एक लोगों का मैं किचन देखती हूँ ना, चट चट करता है, मुझे बहुत ख़राब लगता है। उस प्रकार से आप अपना रसोई घर, किचन के डब्बे वगैरह को मत रखिए। गैस स्टोव को भी कभी कभी सर्फ वगैरह मतलब लिक्विड, ये सब बहुत सारे जेल आते हैं ना, लिक्विड सब चूल्हा वगैरह साफ़ करने वाले बीम से आप ना कम से कम तीन चार दिन पे ही या वन वीक पे भी, वन वीक पे उसको धो दीजिए, कपड़े से डाल के मतलब पोंछ दीजिए, साफ़ कर दीजिए। चूल्हा भी जगमग रहना चाहिए, क्योंकि उसी के ऊपर तो हम दिन रात भोजन बना रहे हैं। सिर्फ किचन की सफाई कर रहे हैं, डब्बे इधर चटचट कर रहे हैं, चूल्हा इधर चटचट कर रहा है, वो ऑयली जो ऑयल उड़ता है तो उस वजह से तो ये सब भी अच्छी आदतें नहीं है। थोड़ा सा आपको साफ़ सफाई पे ध्यान देनी चाहिए। और जो हम किचन में कपड़े रखते हैं ना, हाथ धोने के लिए, पोंछने के लिए, यूज के लिए छोटे छोटे नैपकिन, उसको भी ना वीकली या दो तीन दिन पर या एक दिन पर, मतलब आपका जैसा जो आपको मतलब पार लगे, जितना आपसे हो सके, मैं ज़बरदस्ती नहीं बोलूँगी, लेकिन केयर करते रहनी चाहिए। कई ऐसे लोग हैं ना, बाकी सब चमक ही रहे हैं, और जो कपड़े होते हैं ना किचन के, टावल वगैरह जो हम छोटे-छोटे रखते हैं, वो सब इतने गंदे स्मेल मारते हैं। बताइए ये कौन सी अच्छी आदत है। चूल्हा चिट-चिट कर रहा है, ये डब्बे कर रहे हैं, उस हैंकी से नैपकिन से वो आपके गंध आ रही है, तो ये तो बहुत गलत है ना। तो देखिए सफाई और मतलब ना कहीं ये नहीं है कि एक एक लोगों को कार्य दिखता ही नहीं है, और करने वालों के लिए ना हर जगह कार्य दिखता है। और एक एक लोग है बस खाना बन गया जल्दी से अब किचन से निकल जाओ, उसी तरीके से पड़ा है, सभी नहीं करते हैं। देखिए मैं कोई भी वीडियो सबके लिए नहीं बताती हूँ, एक एक लोग इतने साफ सुथरा है कि मतलब उतना दुनिया में नहीं कोई रहता होगा, लेकिन कई ऐसे लोग हैं ना जो ऐसा करती हैं, लापरवाही से करती हैं कि थोड़ा सा आलस आता है उनको कि धीरे से करेंगे। तो इस प्रकार से अपने किचन से कहीं से आपको गंध वगैरह नहीं आनी चाहिए। डस्टबिन को भी ना कभी-कभी बीच-बीच में साफ़ किया कीजिए, और वो जितने टावल वगैरह किचन के छोटे-छोटे रुमाल हैं उसको भी आपको साफ़ करनी चाहिए। डब्बे वगैरह पे भी ध्यान देते रहनी चाहिए। यही सब तो हमारे लक्षण हैं बढ़ने वाले, यही सब तो सबसे बड़े लक्षण हैं। कहीं दूर से लक्ष्मी जी नहीं आती है, हमारा मन ही लक्ष्मी है। आप करके तो देखिए इस प्रकार के कार्य। जब किचन साफ रहता है ना, सब कुछ साफ सुथरा घर रहता है ना, तो आपके मन में ही ना अजीब सा सुंदर फीलिंग आती है। और चारों तरफ गंदगी फैली रहती है तो मन में भी टेंशन और लगता है कि घर में परेशानी भी आती रहती है। तो इसलिए थोड़ा सा साफ सफाई का मतलब बीमारी नहीं पालना है, लेकिन जो घर की चीज़ें हैं थोड़ा सा ध्यान देते रहनी चाहिए हम महिलाओं को, ठीक है। तो ये हो गया हमारा दूसरा नियम।
तीसरी बात क्या है कि आप लोग कह रहे थे दीदी हम जो है ना मतलब मंदिर की साफ़ सफाई कैसे करें बिना नहाए। तो देखिए अगर पूजा मंदिर का आपका रूम बहुत बड़ा है तो साइड से झाड़ लीजिए, उस रूम में घुसने में कहीं कोई दिक्कत नहीं है। अगर बहुत बड़े रूम में आप जो है छोटा सा मंदिर कहीं कॉर्नर में बनाई है तो उतना दूर मत जाइए, एक एक रूम में भी लोग रहते हैं। तो मैं ऐसा सबके लिए मैं देखिए बताती हूँ, ऐसा नहीं है कि बहुत बड़ा सा बंगलो है और आप उस रूम में मत जाइए, ऐसा कुछ नहीं है। अगर वैसा है छोटा सा पूजा मंदिर का रूम है तो आप उसमें मत जाइए। लेकिन मान लीजिए कि अगर आप एक रूम में ही कहीं कॉर्नर में पूजा रूम बनाइए तो आप जा सकती हैं, जाकर साइड से झाड़ू वगैरह मार लीजिए। और जब छोटा सा मंदिर है उसमें नहीं जा सकती तो आप नहा कर उसमें कपड़े से ना ऐसे कपड़े को भिगा लीजिए, साफ कर मतलब धो लीजिए कि बार बार एक बकेट में पानी ले लीजिए और उस रूम को ना बहारने से आपको मालूम है ना झाड़ू लगाने से ज़्यादा साफ होता है पोछा लगाने से, तो उस रूम को ना कपड़े से झाड़ भी लीजिए पोछ भी लीजिए, एक ही बार पानी से भिगा कर उसको झाड़ पोछ के सही कर लीजिए। उस प्रकार से आपको पूजा करनी चाहिए। आप लोग पूछते हैं ना कि दीदी हम कैसे जाए बिना नहाए, तो चौथी बात क्या हो गई कि आप लोग को मैं बता दूं कि देखिए नहा कर कभी झाड़ू मत छुइएगा। नहाने से पहले ही झाड़ू वगैरह छुआ जाता है, या वो फूल झाड़ू हो या वो कांटा झाड़ू हो, नहा कर ही झाड़ू आपको बिल्कुल नहा कर नहीं मतलब छूनी चाहिए। बिना नहाए झाड़ू छुइए जब तक कि आप पूजा नहीं किए हैं। पूजा करने से पहले आप नहा लिए हैं और झाड़ू आपको नहीं छूनी चाहिए, क्योंकि फिर हमारा शरीर जो है अशुद्ध हो जाता है। तो इसलिए झाड़ू वगैरह आपको बिल्कुल नहीं छूनी चाहिए नहाने के बाद, ठीक है। तो ये हो गया हमारा चौथा नियम। और जो हमारा पांचवा नियम क्या है वो क्या है कि मैं बता चुकी हूँ, फिर भी एक बार याद दिला दे रही हूँ कि रात में ना कितना भी साफ सफाई किचन का करके सोइए, घर का करके सोइए, वो सब अशुद्ध हो जाता है। सुबह आपको झाड़ू छुआनी है, लगानी है, पोछा किचन के स्लैब पे, चूल्हे पर थोड़ा सा पानी छिड़काव करके पानी का और थोड़ा सा कपड़ा से नियम करके ही आपको किसी भी भोजन चाय पानी का शुरुआत करनी है। कितना भी किचन साफ क्यों ना हो, नियम करना है, क्योंकि वो पूरी रात में अशुद्ध हो जाता है। और वो जैसे बोलते हैं ना, रात में हर तरह के जीव जंतु, नकारात्मक ऊर्जा, ये सब चीज़ें उस पर मतलब उसका ये प्रकोप रहता है। तो इसीलिए थोड़ा सा पानी डाल के आपको शुद्ध कर लेनी चाहिए, उसके बाद ही आप कुछ कीजिए उसके ऊपर। तो ये हो गया हमारा पांचवा नियम। छठा नियम क्या है कि देखिए ये भी बहुत जानना जरूरी है आप लोगों को, जो जानते हैं अच्छी बात है। देखिए क्या होता है कि ऐसे तो हम रोज़ ही अपना नॉर्मल प्रतिदिन जो हमारे घर में नियम है वो सब तो हम करते ही हैं, लेकिन कभी अशुभ दिनों में ना, वो भी थोड़ा सा मैं आपको बता देती हूँ। जब अशुभ दिनों में मान लीजिए आ, मतलब कहीं कुछ अच्छा नहीं हुआ है, आ, मतलब कहीं कुछ घटना हो गई है, तो उस समय तो आपको मालूम ही है ना घर में कैसे सब सब कार्य होते रहते हैं। तो उसमें आपको क्या करना है, जितना ही नियम बने हुए हैं कि ब्रह्म मुहूर्त में हर कार्य कीजिए, तो उन दिनों में, अशुभ दिनों में क्या होता है, जब मान लीजिए कि आ, किसी के घर कुछ घटना, आप ही के घर में या कहीं दूर के रिश्तेदारी में कहीं कुछ घटना हो जाती है, तो उस समय आपको हर कार्य ना जल्दी नहीं करनी चाहिए। ये चीज़ ध्यान रखिएगा, क्योंकि ऐसा माना जाता है कि जहाँ जो घटना हुई है वहाँ के लोग जब कार्य कर लेते हैं ना, तब हमें अपने घर में या वो झाड़ू लगाना हो, या वो बर्तन धोना हो, या वो कपड़ा धोना हो, या नहाना हो, सारे कार्य जब वहाँ के लोग कर लेते हैं उसके बाद हम लोग करते हैं। तो उन दिनों में आपको हर कार्य जल्दी नहीं करनी है। ऐसा ना कि सुबह ही उठ के नहा लिए, सुबह उठ के झाड़ू पोछा करने लगे। उसमें जितना ही देरी से हम कार्य करते हैं, जब मतलब उस समय घर परिवार में बड़े लोग जब कर लेते हैं, सास वगैरह कर लेती हैं या वहाँ के लोग कर लेते हैं, अगर आप दूर रहती हैं, अगर वहीं पास में है तब तो आपको मालूम ही होगी, लेकिन जो लड़कियाँ दूर रहती हैं नहीं मालूम है, तो ऐसा नियम है कि हर कार्य आपको देरी से करनी चाहिए। पहले फ़ोन करके पूछ लेनी चाहिए कि वहाँ झाड़ू लग गया, पोछा लग गया, बर्तन धुल गया, वहाँ के लोग नहा लिए, उसके बाद ही आपको करनी चाहिए। तो ये भी बात ध्यान रखिएगा, ऐसा ना हो कि जो हम प्रतिदिन अपना नियम कर रहे हैं वही नियम हम उन दिनों में भी, अशुभ दिनों में भी करें, तो वो हमारे लिए शुभ नहीं होता। तो उन दिनों में जितना ही पीछे रहिए और अच्छे दिनों में जितना ही आगे रहिए, जल्दी दिया जलाइए, जल्दी झाड़ू लगाइए, जल्दी पोछा लगाइए, उतना ही आपके हित के लिए हितकारी होता है। लेकिन अशुभ दिनों में जितना ही आप पीछे रहिए, जितना ही धीरे कार्य कीजिए, वो सब कार्य आपके लिए शुभ होता है। लेट से नहानी भी चाहिए, देरी से पूछ के ही नहानी चाहिए, अपने बड़ों से पूछकर, जो कि मुझे लग रहा है आप लोग को मालूम होगी, लेकिन फिर भी मैं सोची कि अपनी बहनों को बता दूं। तो यही हमारे कुल छः नियम थे, छः बातें थी जो आपको ध्यान रखनी है। तो आशा करती हूँ, उम्मीद करती हूँ कि इस वीडियो से आप लोगों को थोड़ा सा लाभ मिलेगा। फिर मिलती हूँ एक नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए और जहाँ कहीं भी रहिए खूब खुश रहिए और ध्यान से रहिए।